Friends, welcome to my Indian food Khajana. तो फ्रेंड्स, गर्मियों के मौसम में ठंडा ठंडा milk shake किसे पसंद नहीं होता, सभी को होता है। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं तीन अलग अलग तरह के milk shake जो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे Oreo milk shake. तो इसके लिए हम पाँच से छः ओरियो बिस्कुट बिस्किट लेंगे। इसे इस तरह तोड़कर हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। साथ में डालेंगे हम वनीला आइसक्रीम, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। इसके साथ ही हम डालेंगे चीनी, साथ ही इसमें डालेंगे हम चॉकलेट सिरप, साथ ही इसमें डालेंगे हम एक कप ठंडा दूध और इसे अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। इसके साथ ही यहाँ गिलास में हम अच्छे से चॉकलेट सिरप से कोट करेंगे और इसमें हम अपना ओरियो milk shake डालेंगे। इसके ऊपर ग्रेट करके चॉकलेट डालेंगे, साथ में थोड़ी सी बिस्किट इस तरह से डालेंगे और ये हमारा ओरियो milk shake बन करके तैयार है। तो इसके बाद अब हम बनाएंगे एप्पल milk shake. तो इसके लिए मैंने एक एप्पल को अच्छे से धोकर इस तरह पीसेस में कट कर लिया है। तो इसे अब हम डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे चीनी, साथ ही इसमें डालेंगे एक इलायची, साथ ही डालेंगे ड्राई फ्रूट और एक कप ठंडा दूध और इसे अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमारा एप्पल milk shake बन कर के तैयार है। अब इसमें हम थोड़े से कटे हुए एप्पल डाल देंगे ऊपर से और थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो ये हमारा एप्पल milk shake बन कर के तैयार है। अब हम बनाएंगे बनाना milk shake. तो इसके लिए एक बनाना को इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। इसे हम डालेंगे ग्राइंडिंग जार में और इसमें डालेंगे एक चम्मच हनी, साथ ही डालेंगे ड्राई फ्रूट, इसके साथ ही इसमें चीनी डालेंगे और एक कप इसमें दूध डालेंगे और इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। इसके साथ ही इसमें एक इलायची डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। और इसके बाद इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमारा बनाना milk shake बन कर के तैयार है। अब इसमें हम थोड़े से कटे हुए बनाना डालेंगे ऊपर से और थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो ये हमारे तीन अलग अलग तरह के milk shake बन कर के तैयार हैं, जो टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी हैं। तो आप भी ट्राई कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends.